Hello guys welcome back to my channel आज हम बात करेंगे टाटा टियागो में गियर नोब के बारे में कि गाड़ी को ऑन करने पर ये कितना वाइब्रेट करता है, क्योंकि टाटा टियागो में और टिगोर में एंड अल्ट्रोज वगैरह में इन सब के अंदर 3 cylinder engine आता है। आ, तो ये गाड़ी का इग्निशन ऑन करने पर ये कितनी वाइब्रेट करती है, ठीक है। और आप सब लोगों को पता है कि ये 3 cylinder engine के साथ में ये हमें मिलता है। तो अभी गाड़ी ऑफ है, खड़ी है, तो गाड़ी चालू नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो गाड़ी अभी बिल्कुल ऑफ है, चालू नहीं है। तो अब मैं अगर गाड़ी को ऑन करूँगा तो ये कितनी वाइब्रेट करती है, कितनी, और इसका गियर नोब है ये कितना हिलता है या कितना वाइब्रेट करता है। तो अभी मुझे गाड़ी चलाते हुए लगभग 2 मंथ हो चुके हैं और मुझे किसी भी तरीके से कोई भी गियर नोब के अंदर प्रॉब्लम नहीं आई है। जो कि कुछ लोगों को इशू होता है कि बिल्कुल भी ये हिलना नहीं चाहिए या बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करना चाहिए। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये 3 cylinder engine है जो टाटा टियागो में कंपनी हमें प्रोवाइड करवाती है और एंड BS6 के साथ में हमें मिलता है। तो ये काफ़ी फाइन इंजन है, काफ़ी ज़्यादा साइलेंट है और मुझे अभी तक कोई भी इसके साथ में नॉइज़ जैसी कोई भी प्रॉब्लम मुझे अभी तक फेस नहीं करनी पड़ी और ना मुझे अभी तक गियर नोब से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम अभी तक मेरे साथ में आई है। पर फिर भी मैं आपको आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए मैं फिर भी आपको गाड़ी का इंजन ऑन करके गियर नोब कितना वाइब्रेट वाइब्रेट होता है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये अभी ऑफ है और यहाँ से मैंने ये चालू किया तो अभी तक सिर्फ और सिर्फ MID स्टार्ट हुई है, इंजन स्टार्ट नहीं हुआ है। अब मैं गाड़ी का इंजन स्टार्ट करूंगा तो आप देख लेना ये कितना वाइब्रेट करता है। ये जो आपने देखा, ये गाड़ी का मैंने सिर्फ और सिर्फ हल्का सा मैंने इसका इंजन ऑन किया और गाड़ी वापस बंद कर दी। लेकिन अब मैं इसको कंप्लीट तरीके से चालू रखता हूं और देखेंगे हम कि चालू गाड़ी में क्या इसका क्या इसका जो गियर नोब है ये वाइब्रेट करता है या नहीं करता। तो अब मैं गाड़ी को फिर से मैं चालू करूंगा। बस अब ये मेरी गाड़ी कंप्लीट तरीके से चालू हो चुकी है, जो कि स्टार्टिंग में जैसे ही हम इंजन को ऑन करते हैं तब जरूर इसका गियर नोब है जो वाइब्रेट करता है। और अब मेरी गाड़ी चालू है बिल्कुल एकदम। ये मैं आपको इसका एक्सेलरेट करके इसकी आवाज़ भी सुना देता हूँ।
ये देखो, गाड़ी का इंजन चालू है, गाड़ी चालू है, इसीलिए इसका आरपीएम मीटर चालू है। मैं अगर रेस दे रहा हूं तो आरपीएम मीटर चालू है और ये गाड़ी का जो गियर नॉब है ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रहा, बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रहा। हाँ, स्टार्टिंग में हम जब इंजन ऑन करते हैं या गाड़ी का, गाड़ी को जब ऑन करते हैं तब जरूर इसका गियर नॉब है वो हल्का सा वाइब्रेट करता है और उसके बाद में ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगा। आप गाड़ी चलाएंगे, गियर डालेंगे तो ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगा। अभी भी मेरा इसका इंजन चालू है तो ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रहा। मैं आपको थोड़ा और पास से दिखा देता हूँ। ये बिल्कुल एकदम साइलेंट है, बिल्कुल भी ये वाइब्रेट नहीं कर रहा। तो आप इसके लिए ज़्यादा टेंशन ना लें। BS6 इंजन है लेकिन ये 3 सिलेंडर के साथ में आता है। तो आप इसको बाकी जिन गाड़ियों में 4 cylinder engine होते हैं उसके साथ में आप इसको कंपेयर ना करें। गाड़ी चलाने में आपको बिल्कुल फाइन लगेगी, एकदम साइलेंट लगेगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपको ऐसे ही हर वीडियोस में जानकारी देता रहूँगा, तो जिससे आप के हर प्रॉब्लम, हर डाउट क्लियर होते चले जाएंगे। And thank you guys, and please support, please support.